दोस्तों नमस्कार। मैं संजय श्रमण जोठे आपका स्वागत करता हूँ इस नई वीडियो सीरीज में जिसका नाम है अंबेडकरवाद क्या है। ashok kumar pandey जी मेरे बहुत अच्छे मित्र हैं और 10 साल से भी ज्यादा समय से आ, हम काफी गहरे मित्र रहे हैं और कई बार बहुत सारी शुरुआतें एक साथ करने की कोशिश की, लेकिन आ, अब एक मौका निर्मित हुआ है। अशोक भाई ने अप्रैल महीने में मुझे सुझाव दिया था कि Credible History चैनल के माध्यम से अंबेडकरवाद पे कुछ चर्चा शुरू की जाए। तो उन्होंने कहा था कि एक सीरीज शुरू की जा सकती है और मैं उसको लीड कर सकता हूँ। तो मुझे आ, ये आइडिया बहुत पसंद आया क्योंकि आ, मैं भी चाहता था कि किसी न किसी तरीके से आ, मैं ऐसी किसी कोशिश का अंग बन सकूँ और आ, बाबा साहेब अंबेडकर के विचारों को अपने मौलिक रूप में आ, लाने में अपनी थोड़ी भूमिका निभा सकूँ। तो Credible History चैनल के माध्यम से आ, इस सीरीज के माध्यम से बाबा साहेब अंबेडकर के विचारों को दुनिया के सामने लाना और सही संदर्भों और सही कॉन्टेक्स्ट में, है ना, उदाहरणों के साथ उसे साफ करते हुए ज्यादा क्लियरिटी के साथ हम रख सकते हैं इन विचारों को। और बाबा साहेब अंबेडकर के काम के जरिए, उनके लेखन के जरिए, उनके भाषण के जरिए जो कुछ एक समझ निर्मित होती है अंबेडकरवाद नाम की विचारधारा के प्रति, आ, वो समझ बनाने में हम आ, कुछ आ, कोशिश कर सकते हैं। तो उसी कोशिश के लिए ये वीडियो सीरीज शुरू की जा रही है। जब अशोक भाई ने आ, ये प्रपोजल मेरे सामने रखा था, ये अप्रैल महीने की बात है, उस समय मैं एक रिसर्च प्रोजेक्ट के सिलसिले में जंगल और गांव पहाड़ में दौड़ रहा था, तो उस समय ये शुरुआत नहीं की जा सकी। अब मैं शहर में <laughs> स्थिर हो गया हूँ, इसलिए आ, ये काम शुरू किया जा सकता है। तो मुझे खुशी है कि मैं देर से ही सही लेकिन ये आ, वीडियो सीरीज शुरू कर रहा हूँ। दोस्तों, बहुत लंबे समय से आ, ये एक आवश्यकता बनी हुई थी कि अंबेडकरवाद को या बाबा साहेब अंबेडकर की विचारधारा को, उनके विचारों को, उनके काम को, उनके लेखन को, उनके भाषणों को, उनके द्वारा दी गई प्रस्तावनाओं को, उनके द्वारा की गई निंदाओं को, उनके द्वारा की गई प्रशंसाओं को सही तरीके से एक होलिस्टिक ढंग से पेश किया जाए। और ये आवश्यकता बढ़ती जा रही है।
हम देख रहे हैं अभी हमारे चारों तरफ जो कुछ चल रहा है, है ना। हालांकि इंसानियत के इतिहास में ऐसा कोई समय नहीं रहा है जब उस जमाने के चिंतनशील लोगों को चिंता नहीं होती हुई होती होगी। हर दौर में इस तरह की चिंताएं रही हैं, लेकिन अब जो चिंताएं बन रही हैं, अब जो चिंताएं उभर रही हैं, खासकर आजादी के इतने सालों बाद, अब जब बहुत तेजी से राजनीतिक सामाजिक परिवर्तन हो रहे हैं और खास तौर पे जब साइंस और टेक्नोलॉजी के माध्यम से हमारे सोचने समझने का और जीवन जीने का ढंग जब इतनी तेजी से बदल रहा है, ऐसे में अगर हमारे पास अंबेडकरवाद की ठीक समझ नहीं है तो भारत में हम बहुत ही असुरक्षित हैं। ये एक बहुत बड़ी बात है, जटिल बात है, इसको धीरे धीरे हम साफ करेंगे आने वाले चर्चाओं के माध्यम से। लेकिन शुरुआत में इस पहले वीडियो के जरिए मैं कुछ भूमिकाएं बना देना चाहता हूं कि अंबेडकरवाद को समझना क्यों जरूरी है। इस बात को रेखांकित किया जा सकता है आसानी से और वो समझी जा सकती है वो बात। वास्तव में अगर हम देखें कि भारत की कुछ खास किस्म की समस्याएं हैं जिनका कि निदान और इलाज अंबेडकरवाद के जरिए ही किया जा सकता है, है ना। या तो उन समस्याओं को समझने की बात हो या उन समस्याओं का समाधान करने की बात हो, इन दोनों तरीकों से अगर हम भारत को और भारत की समस्याओं को देखने निकलें तो हमको साफ नजर आता है कि भारत की ऐसी बहुत सारी समस्याएं हैं जो सिर्फ और सिर्फ बाबा साहेब अंबेडकर के चश्मे से ही देखी और समझी जा सकती हैं। अभी भारत में बहुत सारी विचारधाराएं हैं। निश्चित रूप से हर एक समाज में, हर एक देश में बहुत किस्म के विचारक और बहुत किस्म के दार्शनिक और बहुत किस्म के चिंतक रहे हैं। उन सबकी विचारधाराएं वहां पर काम करती रही हैं, है ना। विचारधाराओं की एक विविधता होती है, हर समाज में बहुत किस्म की विचारधाराएं समानांतर चलती हैं और काम करती हैं। कुछ विचारधाराएं राज विचारधाराएं राजनीतिक ज्यादा, सामाजिक कम होती हैं, कुछ सामाजिक ज्यादा, राजनीतिक कम होती हैं, कुछ सांस्कृतिक धार्मिक विचारधाराओं के नाम से काम करती हैं। तो पूरा एक विस्तार होता है जिसके जरिए हम किसी देश के बहुविध अस्तित्व को जानते हैं। भारत में खास तौर से परंपरा से चली आ रही या परंपरा सम्मत जो लक्ष्य हैं और जो तौर तरीके हैं, उनको अपने साथ समेटे हुए बहुत सारी विचारधाराएं हैं और कुछ विचारधाराएं हमें विदेशों से मिली हैं, यूरोप से मिली हैं। ऐसी बहुत सारी विचारधाराएं और उनके आपस में जो जिस बिंदु तक वो एक दूसरे के साथ काम करती आई हैं सहमति से, उनके नए रूप भी बने हैं, है ना। हमारा अपना समाजवाद का एक सोचने समझने का तरीका है, भारत में मार्क्सवाद की अपनी एक समझ है, अपना एक तरीका है। भारत के पास गांधीवाद है ही, भारत के पास और भी बहुत सारी धर्म और संस्कृति से जुड़ी हुई विचारधाराएं हैं, जिनके अपने अपने लक्ष्य हैं, अपने अपने तरीके हैं, अपने अपने प्रस्थान बिंदु हैं। इन सब की भीड़ में बाबा साहेब अंबेडकर भी हैं, जो एक विशेष दृष्टिकोण से भारत को, भारत के अतीत को, भारत के वर्तमान को और भारत के भविष्य को देखते हैं। दोस्तों, हर एक विचारक, हर एक दार्शनिक, हर एक चिंतक अपने नजरिए से अपने समय की समस्याओं को देखता है और इसीलिए वो दार्शनिक या विचारक कहलाता है, क्योंकि उसका अपना एक नजरिया होता है। और बाबा साहेब अंबेडकर का जो नजरिया है भारत को और भारत की समस्याओं को समझने का, वो बड़ा मजेदार है। मजेदार इस सेंस में कि डॉक्टर अंबेडकर वास्तव में एक डॉक्टर है। मैं चिकित्सक की बात कर रहा हूं। डॉक्टर अंबेडकर इस भारतीय समाज के लिए एक चिकित्सक हैं। डॉक्टर अंबेडकर जब भारत को और भारत के समाज को जब देखते हैं तो वो भारत के समाज को एक मरीज की तरह देखते हैं। ये एक रूपक में, एक एनोलॉजी में मैं बात कर रहा हूं, आप समझ पा रहे होंगे। भारत में ऐसी बहुत सारी चीजें हैं जिनको हम बीमारियों का नाम दे सकते हैं, और कुछ बीमारियां तो ऐसी हैं जो बिल्कुल कैंसर की तरह है, है ना। जैसे जाति व्यवस्था, वर्ण व्यवस्था है, यहाँ जो ब्राह्मणवाद है, यहाँ पे ऊंची जातियों का नीची जातियों के प्रति जो दृष्टिकोण है, और नीची जातियों का अपने से भी नीची जातियों के प्रति जो दृष्टिकोण है, वो एक कैंसर की तरह है। तो डॉक्टर अंबेडकर जब इस कैंसर को ठीक करने के लिए या इसका निदान या इलाज करने के लिए निकलते हैं तो वो बिल्कुल एक चिकित्सक की तरह बात करते हैं। इसीलिए उनकी मेथोडोलॉजी एक डॉक्टर की मेथोडोलॉजी है। वो बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप चीजों को देखने, सुनने, समझने और उसके पूरे विस्तार में उसको एक्सप्लोर करने की कोशिश करते हैं। एंड that's why अंबेडकरवाद, Ambedkarism has a different kind of methodology. वो बहुत ही अलग किस्म से भारत की सामाजिक, सांस्कृतिक, दार्शनिक समस्याओं को देखते हैं। इसीलिए अंत में वे एक ऐसे समाधान तक पहुंचे जो सामाजिक और राजनीतिक समाधान से कहीं आगे निकलते हुए एक धार्मिक समाधान में जाके विकसित होता है।
तो मैं ये कह रहा था कि बाबा साहेब अंबेडकर को जब हम समझने निकलते हैं, उनकी विचारधारा को जब हम समझने निकलते हैं, तो हमें अनिवार्य रूप से यह भी समझना होता है कि वे किस समाज में, किस जाति में, किस दौर में और किस तरह के भारत में पैदा हुए थे, कहाँ से उन्होंने अपनी वैचारिक यात्रा शुरू की थी, कहाँ से उन्होंने पढ़ाई की थी, किन लोगों से वे प्रभावित रहे, किन गुरुओं को वे अपना गुरु मानते हैं, किन लोगों को वे अपना विरोधी मानते हैं, किन लोगों को वे अपना सहयोगी मानते हैं और किन लोगों के लिए उन्होंने अपने परिवार के लोगों की कुर्बानी दी, अपने जीवन और स्वास्थ्य की कुर्बानी दी और किन लोगों के लिए उन्होंने एक नए धर्म की रचना की। ये सब हम देखेंगे। ये सब देखना बहुत बहुत जरूरी है। क्यों जरूरी है? क्योंकि हम अंबेडकरवाद को समझना चाहते हैं, हम बाबा साहेब अंबेडकर को समझना चाहते हैं और बाबा साहेब अंबेडकर को समझना आसान काम नहीं है। क्यों? क्योंकि भारत को समझना बहुत आसान काम नहीं है। अगर बीमारी को समझना कठिन है तो आप सोचिए उस बीमारी को इलाज करने वाले डॉक्टर को भी समझना कठिन ही होगा। लेकिन इस कठिनता का थोड़ा सा शमन किया जा सकता है। हम ऐसे तरीके खोज सकते हैं जिनके जरिए बाबा साहेब अंबेडकर के बारे में कुछ रोचक तरीके से बात करें, किन्हीं घटनाओं के उदाहरणों के माध्यम से, है ना, किन्हीं किस्से कहानियों के माध्यम से, आपके सवालों के जरिए, मेरे जवाबों के जरिए, या मैं कुछ सवाल उठाऊं और कभी आप जवाब दे सकें, इस तरह भी बात की जा सकती है। सो धीरे धीरे ये तरीका विकसित होगा और आ, मुझे उम्मीद है कि हम आ, बहुत सारे लोग हैं भारत में, ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो कि बाबा साहेब अंबेडकर का सम्मान करते हैं और उनके विचारों को आ, समझना चाहते हैं ताकि हम अपने लिए एक बेहतर भविष्य बना सकें। बाबा साहेब अंबेडकर को समझने के रास्ते में हमें बहुत ही धीरे धीरे सिस्टमेटिक तरीके से चलना होगा। इस चीज की बहुत ज्यादा आवश्यकता अब बन चुकी है। जैसे मैं शुरुआत में कह रहा था, पहले की अपेक्षा अब वो आवश्यकता बढ़ी बढ़ी है। क्यों बढ़ी है? क्योंकि अब जिस तरीके से सामाजिक राजनीतिक बदलाव तेजी से हो रहे हैं, मैं सिर्फ राजनीतिक समीकरणों की बात नहीं कर रहा, वो मेरा विषय भी नहीं है। समाज जिस तरीके से बदल रहा है और विज्ञान और तकनीक के माध्यम से उसमें जो बदलाव आ रहे हैं, ऐसे में वो समस्याएं जो कि भारत की मौलिक समस्याएं हैं, वो समस्याएं पहले से कहीं ज्यादा बढ़ती हुई नजर आ रही हैं।
अब भारत की जो टिपिकल प्रॉब्लम है, है ना, जो भारत में जो ब्राह्मणवाद है और उसके फॉलोअप में जो जाति और वर्ण की समस्या है, वो ऐसी समस्या है जो सिर्फ भारत में ही मिलेगी आपको, या फिर वहाँ भी मिलेगी जहाँ पे भारतीय जाके गंदगी फैलाने लगे हैं, है ना। अभी अमेरिका में, यूरोप में कास्ट के खिलाफ, है ना, जाति और जातिगत भेदभाव के खिलाफ कानून बनने लगे हैं। बाबा साहेब अंबेडकर ने बहुत पहले ये कहा था कि ये बीमारी अगर हम अपने ही घर में इसको दूर नहीं कर पाए तो भारतीय लोग जहां जहां जाएंगे वहां वहां इस बीमारी के कीटाणु लेकर जाएंगे, और ये साफ नजर आ रहा है, इसके परिणाम नजर आ रहे हैं। अमेरिका में, यूरोप में अब इसके खिलाफ कानून बन रहे हैं। अब अमेरिका में तो ये हो रहा है कि क्रिटिकल कास्ट थ्योरी पे काम चल रहा है, क्रिटिकल रेस थ्योरी की तरह ही उसमें नए सिद्धांत आ रहे हैं, हम्म, नए कुछ चिंतक हैं जो इस पे काम कर रहे हैं, और इस दिशा में काम हो रहा है कि जिस तरह नस्लीय भेदभाव एक दंडनीय अपराध है, उसी तरह जातिगत भेदभाव को भी एक दंडनीय अपराध बना दिया जाए। इस पे वर्कशॉप्स हो रही हैं, कार्यशालाएं हो रही हैं। इस पे जो प्रोफेशनल लोग हैं, चाहे वो IT sector के हों, हेल्थ सेक्टर के हों, किसी भी सेक्टर के हों, उनको प्रशिक्षण दिया जा रहा है कि भाई आप सावधान रहें, आप जागरूक रहें। जैसे एक काले और गोरे के बीच में आप भेदभाव नहीं कर सकते, उसी तरह अमेरिका और यूरोप में भी आप दलित और गैर दलित या दलित या सवर्ण हिंदू के बीच में आप भेदभाव नहीं कर सकते। इस तरह की नई नई चीजें सामने आ रही हैं। बहुत लोग इसको अच्छा मानते हैं, कई दूसरे लोग हैं जो इसको बहुत बुरा मानते हैं। ये कह रहे हैं कि ये तो भारतीय जीवन शैली, भारतीय धर्म दर्शन और भारतीय सभ्यता के जो डिफाइनिंग फैक्टर्स हैं उनमें कोई हस्तक्षेप है, इनको किस नजरिए से देखा जाए। बहुत लोग हैं जो मुझसे पूछते हैं कि भाई इस चीज को कैसे देखा जाए, हम उसकी भी चर्चा करेंगे। तो अंबेडकरवाद को चर्चा में लाते हुए हम सिर्फ अतीत तक ही सीमित नहीं रहेंगे, सिर्फ हम बाबा साहेब अंबेडकर के काम और उनके लेखन तक ही सीमित नहीं रहेंगे, बल्कि हम ये भी देखने की कोशिश करेंगे कि उस लेखन से, उस प्रबोधन से जो रास्ता निकलता है, जो अंतर्दृष्टि निकलती है, उसके जरिए हम आज की घटनाओं को कैसे समझें। And that is the real meaning of understanding Ambedkarism. उदाहरण के लिए अभी एक बड़ी शर्मनाक घटना हुई है कुछ दिनों पहले मध्य प्रदेश में सीधी जिले में एक ब्राह्मण ने, हुँ? मैं नाम ले रहा हूं उस जाति का, ब्राह्मण, एक ब्राह्मण ने शराब के नशे में सिगरेट फूंकते हुए एक आदिवासी के सिर पर पेशाब की। आपने भी उसका वीडियो देखा होगा। एक व्यक्ति किसी दूसरे व्यक्ति के सिर पर पेशाब करता है। इसको आप मार्क्सवाद से बहुत आसानी से नहीं समझ सकते। इसको आप आ, किसी और विचारधारा से आ, का इस, इस इस घटना का विश्लेषण करते हुए आप नहीं समझ सकते। आपको इस घटना की जो तीव्रता है और इसमें जो समस्या है, है ना, इसके जो पावर डायनेमिक्स है, इस घटना के पीछे छुपा हुआ, इस घटना के पीछे छुपा हुआ जो मनोविज्ञान है, उसको समझने के लिए आपको अंबेडकर के पास आना पड़ेगा। पूरी दुनिया में अमीर लोग गरीब लोगों को सताते हैं, ताकतवर लोग कमजोर लोगों को सताते हैं। हुँ? पूरी दुनिया में चोरी होती है, डाका डाला जाता है, हत्या होती है, लूट होती है, बलात्कार होता है, और उसको समझाने के अपने अपने तरीके हैं। ज्यादातर जो तरीके हैं वो सत्ता और ताकत, है ना, और ऊंच नीच के जरिए समझाए जाते हैं। और ये जो ऊंच नीच होती है ये पैसे और धन और ताकत के सेंस में होती है। सामान्यतः इसी तरीके से हम भेदभाव को समझते हैं। लेकिन भारत में भेदभाव एक अलग ही लेवल पे चलता है, उसका बिल्कुल अलग ही फ्लेवर है, है ना, अलग ही टशन है उसका। और वो भेदभाव बिल्कुल निराला है। वो आता है ब्राह्मणवाद के गर्भ से, वो आता है जातिवाद के गर्भ से, वो आता है वर्णाश्रम धर्म के गर्भ से। और भारत की कोई भी पुरानी विचारधारा या विदेशों से आई हुई कोई भी नई विचारधारा इन चीजों को पूरी तरह समझाने में सक्षम नहीं है। इसीलिए बाबा साहेब अंबेडकर एक नया ही रास्ता निर्मित करते हैं। अपने बचपन से लेके अपनी मृत्यु तक उन्होंने इस रास्ते को एक एक इंच बनाया है और इस रास्ते को बनाने में ही उन्होंने अपने शरीर और स्वास्थ्य की कुर्बानी दी। ये जो रास्ता है, जब हम इस रास्ते से चल के इस घटना को देखते हैं तो समझ में आता है कि कोई एक ऊंची जाति का मनुष्य एक नीची जाति के, तथाकथित नीची जाति के मनुष्य को, एक आदिवासी मनुष्य के सिर पे पेशाब क्यों करता है। जब हम ये देखते हैं कि पूरी दुनिया में स्त्रियों से बलात्कार होता है, ये बहुत कॉमन है, ऐसा नहीं है कि सिर्फ भारत में भारत की स्त्रियों के साथ बलात्कार होता है। लेकिन जब हम ये देखते हैं कि दलित महिलाओं के साथ या आदिवासी महिलाओं के साथ ऊंची जाति के जो लोग हैं वो सामूहिक बलात्कार करते हैं और इस काम को इस तरह अंजाम दिया जाता है कि जैसे किसी पूरी दलित बिरादरी की नाक काटनी हो उनको, ये जो बात है कि भाई हम कोई बहुत बड़ा राजनीतिक काम कर रहे हैं जिसके जरिए किसी दूसरी जाति या दूसरे वर्ण के लोगों को हम एक संदेश दे रहे हैं कि भाई तुम अपनी औकात में रहो। ये जो शब्द है ना, मैं इसको जानबूझ के यूज कर रहा हूं कि भाई आप अपनी औकात में रहो। ये जो एक्सप्रेशन है, इसको आप अंबेडकरवाद के अलावा और किसी विचारधारा से नहीं समझ सकते। ये सिर्फ गरीब और अमीर का संघर्ष नहीं है, ये एक पूंजीपति या सर्वहारा का संघर्ष नहीं है, ये एक बेईमान और एक ईमानदार का संघर्ष नहीं है, यह एक ब्राह्मणवादी मनुष्य का एक दलित पर अत्याचार है, यह एक ब्राह्मणवादी ताकतवर व्यक्ति का एक भारतीय पर अत्याचार है। इसे समझना किसी और विचारधारा से संभव नहीं है। ऐसी बहुत सारी बातें हैं, हम्म, ऐसी बहुत सारी बातें हैं जो जो पितृसत्ता से जुड़ती हैं। हम्म, सीधे सीधे अगर हम कहें कि भाई पितृसत्ता और पुरुष की जो सत्ता है वो जब महिलाओं पर हमला करती है तो उसके एक्सप्रेशन हम पूरी दुनिया में देखते हैं। वो एक जो जेंडर की इनइक्वालिटी है उसके एतबार से जो बातें आती हैं उसको हम जानते हैं। लेकिन जब उसमें जाति का भी तड़का लग जाता है तब वो समस्या और गहरी हो जाती है, तब वो समस्या और जटिल हो जाती है। और इस जटिल समस्या को आप अंबेडकरवाद के नजरिए से ही समझ सकते हैं। इसलिए ऐसे बहुत सारी चीजें हैं जिनको कि हम अंबेडकरवाद के नजरिए से ही ठीक से समझ सकते हैं। तो धीरे धीरे हम आप प्रयास करेंगे, स्टेप बाय स्टेप हम चलेंगे, आगे बढ़ेंगे। और आप प्रश्न भी पूछें तो बहुत अच्छा होगा। आप अगर कोई नए मुद्दे पर बात शुरू करना चाहते हैं या फिर मैंने कहीं कुछ आ, कोई बात ऐसी कही है जो पूरी तरह स्पष्ट नहीं हुई है या गलत है आ, या उसमें सुधार की संभावना है, तो आप प्लीज मुझे बताते चल, चलेंगे कि आ, कहाँ पे सुधार किया जा सकता है। और धीरे धीरे हम विकसित करेंगे इस चर्चा की शैली को, इन इन इस इस वीडियो सीरीज को। और मुझे उम्मीद है कि आपको ये चर्चा पसंद आएगी, ये वीडियो सीरीज पसंद आएगी। और दोस्तों, मैं आपसे ये निवेदन करना चाहता हूँ कि पिछले कुछ दशकों में हमने अपने महान विचारकों को और राष्ट्र निर्माताओं को पर्याप्त इज्जत नहीं बख्शी है।
हमने उनका अपमान किया है, हमने उनकी विचारधारा को, उनके कामों के बारे में जो जानकारी है वो अपने लोगों तक नहीं पहुंचाई है। इसी कारण इतना ज्यादा असमंजस, इतनी ज्यादा नफरत, इतनी ज्यादा एक दूसरे से उदासीनता हमारे समाज में चारों तरफ फैल गई है और उसका दुष्परिणाम हम देख रहे हैं। अगर ये स्थिति और बहुत लंबे समय तक अगर बनी रही तो भारत का बहुत बुरा हश्र होने वाला है। आप जानते हैं मैं क्या कह रहा हूँ। अगर हम भारत के समाज को ही देखें, आज जिस तरीके से जो घटनाएं हो रही हैं वो अगर बढ़ती गई तो हम सबके भविष्य का, है ना, कोई बहुत अच्छा स्वरूप नहीं उभरने वाला है। इसलिए हम सब पे एक बड़ी जिम्मेदारी है। जितनी भी हमारी सामर्थ्य है, हमारे पास समय है, हमारे पास रिसोर्स है, हम्म, हमको उसका इस्तेमाल करते हुए भारत के जो महापुरुष हैं, है ना, वो चाहे किसी भी विचारधारा को मानते रहे हों, किसी भी तरीके का उन्होंने आउटलुक देश और दुनिया को समझने के लिए दिया हो, हमको उनकी बात करनी चाहिए, उनकी अच्छी बातों को, है ना, इस देश को बनाने के रास्ते में उन्होंने जो कुछ भी योगदान दिया है उन बातों को लोगों के सामने लाना चाहिए और बहुत गंभीर चर्चा हमको हर मुद्दे पर करनी चाहिए। अगर हम ये कर सके एक दूसरे के साथ मिलकर तो हम अपना भविष्य सुरक्षित बना सकेंगे। तो इसी निवेदन के साथ मैं आपसे विदा लेता हूँ और the credible history channel की तरफ से आपसे निवेदन करता हूँ कि आप बने रहें हमारे साथ। आपको अगले एपिसोड में हम विधिवत रूप से अंबेडकरवाद क्या है इस विषय पर नई बातें आपके सामने रखेंगे और धीरे-धीरे हम इस चैनल के माध्यम से, इस वीडियो सीरीज के माध्यम से बाबा साहेब अंबेडकर के विचारों को समझने की कोशिश करेंगे। धन्यवाद, नमस्कार।